हे गाइज, देखिए ये शेयर जो है मैंने आपको परसों ही बताया था और आज भी ये 7.7% बढ़ा है, जबकि मार्केट डाउन था तब भी। और इन फ्यूचर आने वाले कुछ ही समय में ये आपको पचपन रुपये का शेयर 100, 110, 120 तक के भी टारगेट दिखा सकता है। बहुत ही अच्छी फंडामेंटल कंपनी है ये। इसका अगर देखिए चार्ट देखेंगे तो कंसोलिडेशन में था ये पिछले एक साल से, ये आप देख सकते हैं। देखिए ये देखिएगा, लगभग पिछले एक साल से कंसोलिडेशन में है, लेकिन अब जो है ये एक ब्रेकआउट दे रहा है और यहाँ से बहुत ही अच्छा रिटर्न एक देने वाला है। तो देखिए कंपनी का फंडामेंटल्स देख लेते हैं। और अगर आपने जो है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसी ही वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। देखिए कितना अच्छा शानदार रिटर्न कंपनी दे रही है। 2019 में दिया है इक्यानवे लाख का प्रॉफिट, 2020 में एक करोड़ छियासठ लाख, 2021 में बाईस करोड़ इकतीस लाख और इस बार 2022 में अब तक तेईस करोड़ अठहत्तर लाख तक हो गया है। तो चलिए कुछ इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न और क्या बोरोइंग वगैरह है इस पर वो देख लेते हैं। तेरह सौ सैंतालीस करोड़ की ये कंपनी है और करंट प्राइस देख लीजिए पचपन का है। स्टॉक का पीई है छप्पन का, बहुत अच्छे पीई पे मिल रहा है, बहुत ज़्यादा पीई नहीं है इसका। कंपनी की सेल्स देखेंगे, कभी एक करोड़ की हुआ करती थी 2009 में और ये बढ़कर 2022 में देखिए अब तक पहुंच चुकी है एक सौ पिचासी करोड़ की। और इसका अगर हम प्रॉफिट देखें तो जो प्रॉफिट होता था जहां कहीं माइनस में थी कंपनी, उसके बाद देखिए अब 40 करोड़ के प्रॉफिट में है कंपनी। लॉस से सीधे निकल के चालीस हज़ार सॉरी चालीस करोड़ के प्रॉफिट में आ गई है ये कंपनी। देखिए कंपनी जो है ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है, सिर्फ एक करोड़ का डेप्ट है और इसके अपोजिट जो रिजर्व हैं वो हैं कंपनी के पास सत्रह करोड़ के। बहुत अच्छी बात है, रिजर्व ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा, और कंपनी पे बोरोइंग लगभग ना के बराबर है। लास्ट में देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न 71.74% यानी कि बहत्तर परसेंट कंपनी के पास है, जो प्रमोटर्स हैं उनके पास है कंपनी के शेयर, और पब्लिक के पास है सिर्फ छब्बीस परसेंट। यहीं कभी पहले कंपनी पे हुआ करते थे लगभग इक्यावन परसेंट के और प्रमोटर्स के पास हुआ करते थे लगभग उनचास परसेंट के, और अब देखिए बहत्तर प्रमोटर हैं। प्रमोटर ने अपनी जो होल्डिंग है वो बढ़ाई है और जो पब्लिक है पब्लिक के पास से सारा माल प्रमोटर्स ले गए हैं इसका। लास्ट में देख लेते हैं कंपनी का नाम। देखिए Ritesh properties and industries limited ये कंपनी है, उन्नीस सौ सत्तासी में ये कंपनी बनी थी और अभी जो है ये कंपनी देखिए फॉरेक्स में, शेयर्स में, डेरिवेटिव्स में और भी अदर फाइनेंशियल सर्विसेज में ये काम करती है, फैब्रिक्स में काम करती है। तो बहुत अच्छी कंपनी है मेरे। तो देखिए ये जो कंपनी है मेरे हिसाब से तो मुझे काफ़ी अच्छी ये कंपनी लगती है, मैं इसमें इन्वेस्ट करूंगा, लेकिन बहुत ज़्यादा पैसा नहीं, थोड़ा बहुत ही इन्वेस्ट करूंगा। और यदि आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर सलाह लें। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।